Hello friends and good morning, welcome to my blog. Yes, सही देख रहे हैं आप, ये उड़द दाल और चावल है। अभी इडली बनाएंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स क्या करते हैं, झटापट शुरू करते हैं वीडियो को। और उड़द का दाल और चावल को मैं सोक कर दी हूँ। थ्री टू वन रेशियो लेना है या फिर थ्री टू टू रेशियो भी आप ले सकते हैं। तो उसको एक स्मूथ ऐसे ही पेस्ट बना देना है। थोड़ा सा वाटर ऐड करते हुए उसको अच्छे से मिलाना है। कोई बेकिंग सोडा नहीं है, सिंपल सॉल्ट थोड़ा सा ऐड करना है। बाहर तो बेकिंग सोडा थोड़ा सा उसको you know fluffy बनाने के लिए, फूलने के लिए ऐसे बनाते हैं, बट येस हम लोग ऐसे ही थोड़ा सा सॉल्ट यूज़ करके उसको अच्छे से घोल लेंगे। और बैटर हमारा रेडी हो गया है। अभी जो इडली मेकर का टायर्स जो है उसको अभी अच्छे से ऑयल में ग्रीस कर दिए हैं प्रॉपरली। एक टायर ऑलरेडी बन चुका है और पानी गर्म हो चुका है नीचे इडली मेकर में। और अभी दोनों टायर रेडी। अभी जाने I mean अभी फर्स्ट बैच बन के रेडी हो जाएगा, फिर सेकंड बैच बनाएंगे। वैसे ही थोड़ा सा ज़्यादा बना लेंगे because idli फे, बहुत फेवरेट है, उसको स्टोर भी कर सकते हैं एक दिन के लिए एटलीस्ट। और चटनी भी बनाऊंगी तो उसका भी रेसिपी थोड़ा बहुत मैं इजी रेसिपी, ज़्यादा कुछ भी नहीं, बेसिक होम इंग्रेडिएंट में ज़्यादा कुछ इंग्रेडिएंट्स ना हो भी तो चलेगा। यस, आप ज़रूर देखिए और ट्राई भी करिए। बहुत ज़्यादा फ्लफ़ी सॉफ्ट एकदम से साउथ इंडियन वाला वाइब्स आ जाएगा फ्रेंड्स। तो ये हमारा दोनों टायर बन के रेडी हो गया है। अब इडली मेकर का भी बस शुरू हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स अभी कितना फ्लफ़ी और सॉफ्ट बना है friends, without any baking soda और एनी एनीथिंग एल्स। तो एक्चुअली मेन उसका पर्पज़ है हम लोग को ज़्यादा उस वो बैटर को मिलाना रहता है। ज़्यादा ही मिलाएंगे तो ऑब्वियसली वो ज़्यादा फ्लफ़ी बनेगा एंड सॉफ्ट बनेगा, नहीं तो और एयर बबल जो हो जाता है, इसीलिए थोड़ा जब आ, वो बैटर बना देंगे थोड़ा सा डैप डैप कर लेंगे, then उसको वैसे ही टायर में बैचेस फॉर्म में ऐसे ग्रीस करके उसके बेस को बस फिल करते जाइएगा और खाते जाइएगा, एंजॉय करते जाइएगा फ्रेंड्स। चैनल अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट ज़रूर करें कैसा लगा, और सब्सक्राइब तो ऑब्वियसली आप करना पड़ेगा आपको। <laughs> तो फ्रेंड्स देखिए ये हमारा दूसरा लॉट भी बन के रेडी हो चुका है। So soft and fluffy friends, देखिए एकदम सॉफ्ट ही सॉफ्ट, वो सो फ्लफ़ी। <laughs> तो रियली बहुत ज़्यादा टेस्टी, और इसको गरम गरम खाएंगे तो और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा फ्रेंड्स। और उसका चटनी तो it's like cherry on the top friends, तो ज़रूर देखिएगा। उसका चटनी में भी शेयर की हूँ लास्ट में, बहुत झटपट I think five within five minutes आपका चटनी बन के रेडी हो जाएगा, trust me, with basic ingredients. And uh, किस किस का इडली फेवरेट है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आप लोग भी कभी ट्राई किए हैं कि नहीं इडली, बहुत हेल्दी होता है। तो स्टीम्ड इडली रेसिपी है ये, एंड uh, उसको अलग अलग टाइप के भी आप बना सकते हो। उसके ऊपर भी कुछ कुछ you know stuffings add कर सकते हो, कोई कोई पनीर भी ऐड करते हैं या फिर anything else you can add like some veggies also. And now it's time for chutney.
सो, चटनी में कुछ नहीं, एक बड़ा मीडियम साइज़ का लेना है आपको प्याज and tomato, six cloves I mean garlic, और ये है चिली पाउडर और टैमरिंड का पल्प अगर है तो यूज़ करेंगे। मैं तो ये रेडीमेड पेस्ट जो था उसको भी यूज़ कर कर ली। आपको अगर ज़्यादा और खट्टास चाहिए तो ज़्यादा आप ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा पानी ऐड करके ये बन गया हमारा स्मूथ पेस्ट। तो हमारा चटनी बन के रेडी, इसका पेस्ट बन गया है। अभी चटनी में तड़का ऐड करेंगे, तो इसलिए हम लोग पैन गरम करेंगे, उसमें ऐड कर लेंगे थोड़ा सा mustard oil. Yes, mustard oil में टेस्ट एनहेंस होता है। मस्टर्ड ऑयल में थोड़ा सा राई लेंगे हम लोग, मस्टर्ड सीड्स, उसका जैसे ही क्रैकलिंग होगा वो पेस्ट पल्प को हम लोग ऐड कर देंगे। मैं एक ऐसे पल्प रखी हूँ टमाटो, उसको अच्छे से you know मिलाते जाऊँगी। और ये हमारा cumin see cumin powder and chilli powder थोड़ा सा ऐड की हूँ। फ्रेंड्स सॉल्ट यूज़ नहीं की थी तो इसीलिए अभी टेस्ट अनुसार सॉल्ट आप अपने हिसाब से ज़्यादा कम ले सकते हैं। और उसको अच्छे से सौते करिए, मिला लीजिए अच्छे से। वो पल्प को मैशी मैशी करके एकदम से एक रफ एंड मतलब एक ज़्यादा स्मूथ नहीं चाहिए चटनी, जैसे उसका कंसिस्टेंसी होता है थोड़ा सेमी सॉलिड जैसा, तो थिक ग्रेवी हम लोग को प्रिपेयर करना है। तो yes, our chutney is done, है ना, इजी एंड सिंपल।
Wow!
तो इसमें तड़का में आप चिली, रेड चिली भी यूज़ कर सकते हैं, बट ये इसमें उसका पाउडर फॉर्म यूज़ करती हूँ, इसीलिए मैं यूज़ नहीं की थी। तो हमारा ये tasty tasty steamed healthy idli और चटनी बनकर रेडी हो चुका है। <laughs> अगर आपको अच्छा लगा चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी प्रेस करना ना भूलें फ्रेंड्स, because आप कोई भी मेरा इंपॉर्टेंट यूज़फुल वीडियोस आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए और मेरा कोई भी वीडियोस आप मिस ना करें फ्रेंड्स। तो yes, enjoy idli, enjoy your breakfast. आप कमेंट करिए आपके ब्रेकफास्ट में आज क्या है, आप क्या बनाए हैं। Till then keep watching my vlog. Bye friends, love you all.